नमस्कार, MV Health Tips चैनल में आपका स्वागत है। स्वास्तियमिन सी, आयरन, कॉपर, पॉटेशियम, प्रोटीन और कार्बोहाइट्रेट से भरपूर होती है। यही नहीं इसमें बीटा केरोटीन जैसी स्वास्तिय वर्धक चीजें भी मौजूद होती है। वैसे तो आम तोर पर हरी मिर्च का इस्तेमाल भोजन का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है। लेकिन हाल ही में एक शोद में इस बात का डावा हुआ कि हरी मिर्च के उपयोग से कई स्वास्तय समंदी समस्याऊं से छुटकारा मिल सकता है। NB01 – विटामिन C की मात्रा, परचूर मात्रा में पाई जाती है हरी मिर्च में, विटामिन सी दूसरे विटामिन को शरीर में आउशोशित करने में बहुत मदद करता है नमबर दो हरी मिर्च एंटी ऑक्षिडेंट का एक अच्छा माद्यम है जिहां हरी मिर्च में फाइबर्स परचूर मातरा में होते हैं और इससे पाचन किरिया सुचारू बनी रहती है तीसरा विटामिन A से भरपूर हरी मिर्च आँखों और तोचा के लिए भी बहुत फाइदेमन है नमबर चार हाल ही में हुई कुछ स्टेडीज के अनुसार हरी मिर्च बलड शूगर को कम करने में भी कारगर होती है नमबर पांच हरी मिर्च को फूट बुष्टर के नाम से भी जाना जाता है यह मस्टिश्क में एंडोर फिल का संसार करती है और इससे हमारा मूड काफी हद तक खुशनुमा रहता है नमबर छे कई सोधों में कैंसर से बचाव के लिए भी हरी मिर्च को बहुत कारगर माना गया है हाला कि अभी तक इसकी कोई परमानित पुष्टी नहीं हो पाई है नमबर साथ हरी मिर्च में एंटी बैक्टिरियल तत्वे होते हैं जिसकी वजह से शरीर बैक्टिरिया फरी रहता है और यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में मदद करता है तो दोस्तों यह थे हरी मिर्च से होने वाले शारिरिक फाइदों के बारे में और शारिरिक समस्याओं को खत्म करने के बारे में उमीद करता हूँ कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद